दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए जानकारी लेकर के आए हैं सोनालिका के एक बेहतरीन tractor Sonalika Di 42 RX के बारे में। और इस वीडियो को हम बना रहे हैं इंदौर के पास में, पिगडम्बर के पास में इनका शोरूम है पद्मावती ट्रैक्टर के नाम से, जहां पर आप सोनालिका के इन ट्रैक्टर को जो है ख़रीदने के लिए, इनकी टेस्ट ड्राइव के लिए यहाँ पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम इसकी कीमत, माइलेज, स्पेसिफिकेशन, इसके अंदर आपको क्या एडवांस टेक्नोलॉजी मिलती है, हर चीज़ के बारे में डिटेल में बताएंगे। तो किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। तो सामने की अगर हम बात करें दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि इसके अंदर आपको दो लाइट मिलती हैं हेलोजन बेस्ड, जो कि काफ़ी पावरफुल हैं। नाइट के समय में आप अपने खेतों के अंदर दिन रात ट्रैक्टर को चलाते हैं तो आपको अच्छी लाइट होना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी पावरफुल जो है इसके अंदर हेडलाइट दिए हैं, जिनके अंदर देखेंगे हाथ लगा करके तो काफ़ी मतलब गर्मी मुझे महसूस हो रही है। यहाँ पर सोनालिका की ब्रांडिंग है जो कि क्रोम लेटर के साथ में है। तो ट्रैक्टर का हमें फ्रंट हमें काफ़ी खूबसूरत दिखाई देता है। और आगे की साइड में इसके अंदर आपको जो बम्पर दिया है ये भी काफ़ी भारी दिया है, जिससे कि आपके ट्रैक्टर की जो बैलेंसिंग है वो प्रॉपर बनी रहती है। ये 75 केजी के आसपास का पूरा बम्पर का वेट है, जिससे कि आपका ट्रैक्टर जब चलता है तो पूरा का पूरा जो है ज़मीन को पकड़ करके चलता है। तो नीले कलर के साथ में ट्रैक्टर है, काफ़ी खूबसूरत। और तीन सिलेंडर का आपको इसके अंदर इंजन मिलता है, जिससे आपको बेहतरीन फ्यूल एफिशिएंसी और पावर यहाँ पर प्रोड्यूस होती है। दोस्तों बात करते हैं हम इसके टायर की, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर आपको आगे की साइड में छः पचास सोलह के इसके अंदर टायर जो है आगे की साइड में दिए गए हैं। पीछे के अगर हम टायर की बात करें दोस्तों, तो फिलहाल ट्रैक्टर के अंदर लगे हुए हैं तेरह छः अट्ठाईस के टायर। और अगर आप इनको लेना चाहते हैं तो चौदह नौ अट्ठाईस के अंदर भी आपको टायर का जो है लेने का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल होता है। गुडियर के टायर लगे हुए हैं, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसकी जो ये गोटी है, जिसकी पकड़ अगर हम बात करें तो कीचड़ वगैरह हो, किसी भी तरह की ज़मीन हो, वहाँ पर ये जो है बड़ी आसानी से निकल जाता है। ड्राइवर के अगर हम कंफर्ट की बात करें किसान भाइयों, तो आप देख सकते हैं सीट आपको यहाँ पर काफ़ी कंफर्टेबल सीट मिलती है, जिससे कि आपकी सीटिंग काफ़ी अच्छी रहती है। इसको हम एडजस्ट भी कर सकते हैं अपने सहूलियत के अनुसार। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप अपनी सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। और सीटों के अंदर दोस्तों आपको जैसा कि कारों के अंदर फील होता है चलाने का, वैसा ही अनुभव आपको जो है ट्रैक्टर चलाने में भी होता है, क्योंकि यहाँ पर इसके अंदर आपको पावर स्टीयरिंग मिलता है। क्यों साहब, पावर स्टीयरिंग है नहीं है, जिसको मोड़ना और काटना भी काफ़ी आसान है, मतलब कि ये कम जगह के अंदर आप जो है अपने ट्रैक्टर को आसानी से मोड़ ले जाते हैं। ऊपर चढ़ने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फुटपैड दिए गए हैं, जिससे कि आप आसानी से ऊपर चढ़ जाते हैं। और यहाँ पर आपके लेग स्पेस की अगर हम बात करें, पैरों के रखने की जगह की बात करें, तो आप देख सकते हैं पूरा प्लेटफार्म दिया हुआ है, जहाँ पर आप अच्छे से बैठ सकते हैं। छोटा मोटा कोई सामान भी रखना चाहें, बैग वगैरह, तो वो भी रख सकते हैं। और यहाँ पर आपको डुअल क्लच मिलते हैं इसके अंदर, ऑयल में भीगे हुए ब्रेक के साथ में आता है Sonalika Sikandar Di 42 RX। काफ़ी सुंदर आपको इसके अंदर ग्राफिक्स दिए गए हैं। और एच डी एम यानी कि हैवी ड्यूटी इसके अंदर आपको माइलेज मिलता है और हैवी ड्यूटी मशीन के साथ में ये है।
Sikandar की ब्रांडिंग है, 45 एचपी कैटेगरी के अंदर आने वाला ये ट्रैक्टर है। तो दोस्तों मैं आपको इंजन दिखाऊं उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसका जो बोनट है इसको खोलना काफ़ी आसान होता है। आप जस्ट एक चाबी लगाएंगे यहाँ पर और इस तरह से जो है आप आसानी से इसको खोल लेते हैं। यहाँ पर आपको इसके अंदर हाइड्रोलिक सपोर्ट दिया गया है, जिससे कि ये इजीली ओपन हो जाता है और इजीली इसको आप बंद भी कर सकते हैं। अब हम बात करें इसके फ्रंट की, तो आप देखेंगे यहाँ पर इसके अंदर आपको ये फ़िल्टर दिया गया है, ये आपको ड्राई टाइप का फ़िल्टर दिया गया है, जो कि काफ़ी ईजी है इसको क्लीन करना, साफ़ करना आप अपने घर पे ही कर सकते हैं और इसको इस तरह से ईजिली आप लगा सकते हैं। तो ये जो है फ़िल्टर की लाइफ को एनहेंस करता है, साथ ही आपके मेंटेनेंस की जो कॉस्ट है उसको भी काफ़ी हद तक कम करता है, यानी कि आपको जो है जीरो मेंटेनेंस मिलता है इन ट्रैक्टर के साथ में। और यहाँ पर आप आगे की साइड में देख सकते हैं एमरॉन की बैटरी है, इसको बोनट के अंदर लगाया गया है जिससे कि ये सेफ रहती है, कोई चोरी चकारी भी नहीं कर सकता है। अब हम बात करें इसके इंजन की, तो आप देखेंगे इसके अंदर काफ़ी पावरफुल जो है 2780 सीसी का जो है तीन सिलेंडर का इंजन दिया गया है दोस्तों। वाटर कूल्ड इंजन है, जिसका आप ऊपर की साइड में देख सकते हैं कूलेंट वगैरह यहाँ पर फिट किया गया है। ये अल्टरनेटर है इसका। और इस साइड में आप देखते हैं तो ये इसका एग्जॉस्ट पाइप है, जिसका अगर हम आउटलेट की बात करें तो बिल्कुल हाइट में दिया है ये, यानी कि जब हमारे ड्राइवर गाड़ी चलाते हैं, यानी कि ट्रैक्टर चलाते हैं, तो उनका जो धुआं है वो उनके चेहरे पे नहीं जा पाए, तो इसको काफ़ी हाइट में रखा है। और इस तरह का जो है हमें ये साइड से दिखाई देता है किसान भाइयों ट्रैक्टर। और यहाँ पर आपको मैं और चीज़ें बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर आपको ऑयल में भीगे हुए ऑयल इमर्स ब्रेकिंग सिस्टम मिलते हैं। काफ़ी सुंदर आपको टेल लैंप है, पार्किंग लाइट है, रिफ्लेक्टर है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड की हैं। आपके बाल वगैरह ख़राब ना हो या पीछे की साइड में आपको ट्रैफिक के ऊपर निगाह रखनी है तो उसके लिए आपको यहाँ पर काफ़ी बड़ा जो है इसके अंदर rear side view mirror provide किया गया है। Mileage की अगर हम बात करें, डीजल की खपत की बात करें दोस्तों, तो एक घंटे के अंदर किसान भाइयों ये तीन लीटर के आसपास डीजल खाता है, तो काफ़ी कम डीजल के साथ में आपको जो है अच्छी खासी इससे जो है परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलती है। अब दोस्तों हम बात करते हैं ट्रैक्टर के स्टीयरिंग के बारे में, तो यहाँ पर आपको पावर स्टीयरिंग तो मिल ही जाता है, जिससे कि आप इजीली इसको काट लेते हैं छोटी सी छोटी जगह के अंदर। और इसके अंदर आपको जो है सिंगल सिलेंडर जो है यहाँ पर पावर स्टीयरिंग प्रोवाइड किया गया है। साथ ही दोस्तों आपके कंफर्ट के लिए, आपके ट्रैक्टर ड्राइविंग को कंफर्ट और स्मूथ बनाने के लिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ किसान भाइयों, इसके अंदर आपको जो है साइड गियर दिए गए हैं, जिससे कि आप इसको चलाते हैं तो आपको एक जो है कार चलाने के जैसा फील होता है। इसके अंदर आपको चार गियर आगे, चार फॉरवर्ड और एक रिवर्स, यानी कि आपको यहाँ पर जो है टोटल पाँच गियर जो है प्रोवाइड किए गए हैं। अब ज़रा हम इसकी स्टीयरिंग की बात कर लें, फिर हम चलेंगे पीछे की साइड में। तो आपको मैं दिखाना चाहता हूँ ट्रैक्टर के ऊपर का टॉप व्यू आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी सीट है। और हम बात करें अगर इसके स्टीयरिंग की तो आपको दिखा सकता हूँ मैं दोस्तों, सामने की साइड में छोटा सा स्टीयरिंग है, कारों के जैसा ये स्टीयरिंग है, जिसके अंदर आपको यहाँ पर एक हैंडल भी मिलता है। आप इसको इजीली इस तरह से रोटेट करके भी चला सकते हैं।
मीटर आपको यहाँ पर काफ़ी सारे मिल जाते हैं। ये बीच में आपको बड़ा आरपीएम मीटर है, यहाँ पर आपका वाटर टेम्परेचर कितना है उसका मीटर है, यहाँ पर आपका फ्यूल गेज कितना है उसका मीटर दिया हुआ है। इस साइड में आपका बैटरी कितना चार्ज है, यहाँ पर इंजन का टेम्परेचर क्या है। तो दोस्तों काफ़ी खूबसूरत डिस्प्ले के अंदर आपको रात के अंदर भी आसानी होती है इन सब चीज़ों को पढ़ना। काफ़ी चमकदार मीटर के अंदर आपको तमाम सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो होती रहती हैं। इस साइड में आपको हज़ार लाइट का स्विच मिलेगा, यहाँ पर लगानी आपको चाबी, ये आपके लाइट के कंट्रोल का लीवर है। यहाँ पर आपको हाथ वाला रेस भी इसके अंदर मिल जाता है। मोबाइल चार्जिंग की अगर हम बात करें इसके अंदर तो आपको मोबाइल चार्जिंग का प्रावधान भी इस ट्रैक्टर के अंदर दिया गया है। आप यहाँ पर अपने फ़ोन को लगाएंगे और आप अपने फ़ोन को ईजिली चार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह का ट्रैक्टर है, काफ़ी बेहतरीन फ्यूल एफिशिएंट ट्रैक्टर है। अगर हम इसके डीजल टैंक की बात करें तो यहाँ पर आपको इसके अंदर जो है 55 से 60 लीटर जो है डीजल फिल करने का ऑप्शन मिलता है। आप इसको यहाँ से लॉक भी कर सकते हैं, जिससे कि आपका डीजल यहाँ पर सेफ बना रहता है। बात करें इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की तो यहाँ पर इसके अंदर आपको 1800 केजी की काफ़ी भारी जो है इसके अंदर आपको लिफ्ट कैपेसिटी मिल जाती है ट्रैक्टर के साथ में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिवर्स पीटीओ मिलता है आपको। यहाँ पर पीटीओ आरपीएम की अगर हम बात करें तो 540 आपको रिवर्स आ, मतलब पीटीओ के आरपीएम मिल जाते हैं, जिनको कि आप रिवर्स पीटीओ के साथ में पाते हैं। साथ ही दोस्तों आपकी किस तरह की मिट्टी है, नरम मिट्टी है और कड़क मिट्टी है या सॉफ्ट मिट्टी है, उसके अनुसार आप जो है यहाँ पर सेटिंग करके आपको कई तरह की सेंसिंग यहाँ पर दी गई है, जिससे कि आप अपना अटैचमेंट लगा करके इसका यूज़ कर सकते हैं। हिंजिंग भी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई ऑप्शंस के साथ में दी गई है, जिससे कि आपको काफ़ी कंफर्टेबल होता है अपने ट्रैक्टर को चलाना। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको एक अलग से गियर लीवर भी दिया गया है, जिससे कि आप ट्रॉली वगैरह को आसानी से उठा सकते हैं। और यहाँ पर आपको इसके अंदर कनेक्शन करने के लिए भी व्यवस्था की गई है। तो दोस्तों पीछे से है हमारा ट्रैक्टर कुछ इस तरह का, और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके अंदर आपको जो पीछे की साइड में ये जो कनेक्शन दिए गए हैं ये चेन टाइप के नहीं है, जिससे कि उनका टूटने फूटने का डर रहता है। यहाँ पर आपको ये जो है एडजस्टेबल सॉकअप टाइप के दिए गए हैं, जिससे कि इनका यूज करना और इनकी ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी शानदार रहती है। तो दोस्तों इस तरह का है ट्रैक्टर पीछे की साइड से, और यहाँ पर आपको लगानी है नंबर प्लेट, उसके ऊपर आपको लाइट भी दी गई है। पीछे की साइड में भी आपको एक बड़ी लाइट दी है, जिससे कि जब आप ट्रैक्टर को चलाएँ तो पीछे के रोड के ऊपर भी आपकी निगाह बनी रहे। तो किसान भाइयों मैं उम्मीद करता हूँ ट्रैक्टर के बारे में मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है। कीमतों के बारे में दोस्तों मैं आपको एक टेंटेटिव आइडिया देना चाहता हूँ, आप कीमतों को कोड ना करें। लगभग साढ़े छः पौने सात लाख रुपए के आसपास इसकी कीमत होनी चाहिए। बाकी डिटेल में और एक एक्यूरेट कीमत के लिए आप जो है पद्मावती Sonalika Tractor पर संपर्क कर सकते हैं, पिगडम्बर राऊ इंदौर में। और हम चलते हुए इसके ऑफ़र के बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इसके अंदर काफ़ी बेहतरीन ऑफ़र वगैरह चल रहे हैं हैवी ड्यूटी धमाका के नाम से, जो कि आप यहाँ पर जो है 50 ग्राम, 5 ग्राम, 25 ग्राम और इस तरह के जो है चांदी और सोने के सिक्के प्राप्त कर सकते हैं। हर ट्रैक्टर की खरीदी के ऊपर लकी ड्रा आपको निकाला जाएगा उसके तहत। तो यही था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।